शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है ऐसे मैं आपको घबनाने की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं है बिग ब्लिस है आपके साथ अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस एप और सिर्फ 10 मिलट में पाए अपना सारा समान बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकार इलेक्ट्रिकल वहनों के बढ़ते चलन ने सरकारी तेल कंपनियों के शिरधारकों के माथे पर बल्ला दिया था इस बीच इन कंपनियों ने स्वच एव हरीत उर्जा के शेतर में भी कदम बढ़ा कर खुद को समय साथ फिट कर लिया है देश में स्वच एव हरीत उर्जा के प्रती लोगों के बढ़ते रुजान को देखते हुए सरकारी तेल कंपनियों ने भी इस सेक्टर में निवेश करना शुरू कर दिया है इसी कड़ी में सार्वजिनिक शेतर की तेल कंपनिया इंडियान ओयल कॉर्परेशन हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्परेशन और भारत पेट्रोलियम कॉर्परेशन तमिलाडू में 900 इचार्जिंग स्टेशन स्थापित करने जा रही है इंडियन ओयल कॉर्पिरेशन ने तमिल लाडू में पहले से ही 133 E-Charging Station इस्थापित किये हुए हैं और उसकी योजना चालू वितवर्ष के अंति तक 409 E-Charging Station इस्थापित करने की है वह हिंदुस्तान पेट्रोलियम के राज में 89 E-Charging Station और वह 175 E-Charging Station स्थापित करेगा इसी तरह भारत पेट्रोलियम भी चालू वितवर्ष के अंति तक 145 अन्य E-Charging Station इस्थापित करेगा इंडियन ओयल के एक अधिकारी के मताबिक E-Charging Station की संख्या बढ़ने से इलेक्ट्रिकल वहनों की बिक्री बढ़ेगी E-Charging Station से लोग यात्रा के दोरान भी अपने वहन बैट्री की रिचार्ज कर पाएंगे सूत्रों के मताबिक एक E-Charging Station के स्थापना में एक करोड रुपे का निवेश होता है वहीं राज मार्क पर फास्ट चार्जिंग की वेवस्था होती है जबकि स्लो चार्जिंग शेहरों के अंदर चार्जिंग स्टेशन में होती है चार्जिंग शुल्क खुद डीलर तै करते है प्यूरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी फ्रेश दूद और सबजी के लिए अब घंट इंदर जाद में विग ब्लिस पर आउडर करें और दस मिएट में पाएं अपने गर फ्रेश दूद और सबजी तुरंट डाउनलोड करें विग ब्लिस एप खुशियों की अपनी दुकार